So hello guys, welcome to IT power. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिल करेंगे jamia millia islamia का स्कूल एप्लीकेशन फॉर्म 2023। तो इस वीडियो में हम जानेंगे jamia school application form nursery से लेकर क्लास 11 तक का फॉर्म आप कैसे फिल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप पर गूगल ओपन कर लेना है और गूगल में सर्च करना है JMICOE। तो यहाँ पर कुछ ऐसा रिजल्ट शो हो जाएगा और आपको वेबसाइट ओपन कर लेनी है jmicoe.in। इस लिंक पे क्लिक करके इस वेबसाइट को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर ये jamia millia islamia की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको भी दिखेगा। स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एडमिशन वाले सेक्शन में एक लिंक दिख जाएगा, click here to apply for admission in Jamia school nursery pre class first six ninth eleventh. आप स्कूल के सभी फॉर्म को फिल कर पाएंगे। इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ से आपको सबसे पहले क्या करना है, हमें नया रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो देखो, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास एक ईमेल आईडी होनी चाहिए, ठीक है, जिसको आप यूज़ करते हो। ऐसा नहीं हो वो किसी और की ईमेल आईडी हो, स्टूडेंट्स के पेरेंट्स या गार्जियन की ही वो ईमेल आईडी होनी चाहिए जिसे वो यूज़ करते हो। उसके बाद एक एक्टिव मोबाइल नंबर चाहिए, आपको फोटोग्राफ चाहिए, सिग्नेचर चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे राइट हैंड पे यहाँ पे एक लिंक दिख जाएगा, न्यू रजिस्ट्रेशन, इस पे क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। क्लिक करने के बाद आपको ये एक एप्लीकेशन फॉर्म दिख जाएगा। इस फॉर्म को हम फिल करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पर सबसे पहले नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ पे स्टूडेंट का जिसके लिए भी आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस स्टूडेंट का नाम यहाँ पे लिख देना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम। अगर स्टूडेंट के नाम में मिडिल नेम या लास्ट नेम नहीं है तो आप मिडिल नेम या लास्ट नेम वाले ऑप्शन को स्किप कर सकते हैं। यहाँ से फिर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। इस तरीके से यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से आपको मंथ सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से ईयर, ठीक है। ये डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट हो जाएगी इसके बाद आपकी। उसके बाद यहाँ से आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल। ये सब डिटेल्स फिल करने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि आप जो भी डिटेल्स फिल कर रहे हैं वो आप अपने डॉक्यूमेंट से मैच कर लें, कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे फादर नेम एंटर करेंगे, उसके बाद मदर नेम एंटर करेंगे, उसके बाद ईमेल आईडी एंटर करेंगे। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड का एक ऑप्शन दिखेगा। आपको यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट करना है, ठीक है। पासवर्ड की जो लेंथ है वो 8 कैरेक्टर से लेकर 20 कैरेक्टर हो सकती है, ठीक है। तो आप जो पासवर्ड क्रिएट करेंगे उसमें कम से कम एक लेटर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए और एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। स्पेशल कैरेक्टर जैसे कि स्टार हो गया, हैश हो गया, डॉलर सिंबल हो गया, इस तरीके के कैरेक्टर्स को हम स्पेशल सिंबल बोलते हैं। तो ये पासवर्ड आप क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म कर देना है पासवर्ड को। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा mobile number of the applicant, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद ये कैप्चा दिख जाएगा, ये जो कैप्चा यहाँ पे लिखा हुआ है इसको इसमें एंटर कर देंगे, इसमें लिख देंगे इस कैप्चा को, और उसके बाद आपको साइन अप पे क्लिक कर देना है। साइन अप पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। अगर आपको अपने फॉर्म में कोई चेंज करना है तो इस चेंज पे क्लिक करके आप चेंज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपने सभी डिटेल सही फिल करी है तो आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना है।
कंफर्म करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अपनी ईमेल आईडी को चेक करना है। जो ईमेल आईडी अभी हमने फॉर्म फिल करते टाइम एंटर करी थी उसी ईमेल आईडी को ओपन कर लेना है। ईमेल आईडी ओपन करने के बाद आपको एक लिंक आएगा जामिया की तरफ से, activate your registration for JMI school entrance test 2023-24। देखो आप यहाँ पे इस लिंक को देख सकते हैं। उसके बाद इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है ईमेल आईडी पे अपनी पे। तो यहाँ पर ये जामिया की तरफ से एक एक्टिवेशन कोड सेंड किया गया है। आप इस एक्टिवेशन कोड को नोट कर सकते हैं। ठीक है, ये एक्टिवेशन कोड अकाउंट को एक्टिवेट करने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन हम इस एक्टिवेशन कोड से इस अकाउंट को एक्टिवेट नहीं करेंगे। हम यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं click here to verify activate. इस लिंक पे क्लिक करके भी आप अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हैं या फिर आप इस कोड का यूज़ करके भी एक्टिवेट कर सकते हैं। तो हम इस लिंक पे क्लिक करेंगे और एक्टिवेट कर लेंगे अपने अकाउंट को। मैं यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखो मैंने यहाँ पर लिंक पे क्लिक कर दिया है और आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मेरे को मैसेज मिल गया है यहाँ पे मेरी स्क्रीन पर। यहाँ पे आप स्क्रीन पर मैसेज देख सकते हैं, your account has been activated, यानी कि मेरा अकाउंट एक्टिवेट हो चुका है। ठीक है, अब हमें सिंपल सा क्या करना है, लॉगिन करना है। तो यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक कर दूंगा। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फिर से कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब देखो हमारा दो प्रोसेस कंप्लीट हो चुके हैं, रजिस्ट्रेशन हो चुका है हमारा और अकाउंट भी एक्टिवेट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, फॉर्म को कंप्लीट करना है। तो अब हमें क्या करना होगा, हमें साइन इन पे क्लिक करना है। यहाँ पर साइन इन पे क्लिक करने के बाद हमें अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है और पासवर्ड एंटर करना है। ईमेल आईडी और पासवर्ड वही एंटर करना है जो हमने ईमेल आईडी फॉर्म फिल करते टाइम एंटर करी थी, और पासवर्ड वही एंटर करना है जो हमने फॉर्म फिल करते टाइम क्रिएट किया था। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक करके आप अपना पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ईमेल आईडी और पासवर्ड को एंटर कर दिया है। अब हमें सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ से हमें एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करने के लिए इस my application वाले आइकन पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ से कोर्स का टाइप सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे आप किस कोर्स के लिए, किस क्लास के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस क्लास को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि क्लास सिक्स, नाइन्थ, इलेवेंथ, ठीक है, नर्सरी, प्री, फर्स्ट के लिए या, या सिर्फ नर्सरी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी क्लास के लिए आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो फॉर एग्जांपल मैं क्लास इलेवेंथ के लिए सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर कोर्स का नेम यहाँ से सेलेक्ट करना है हमें। तो कोर्स का नेम यहाँ पर अब मैं जैसे क्लास इलेवेंथ के लिए आप आर्ट्स को सेलेक्ट करना चाहते हैं या साइंस को या कॉमर्स को या क्लास सिक्स है या क्लास नाइन्थ है, जिस भी स्ट्रीम को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उसे यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं क्लास इलेवन साइंस के लिए फॉर्म फिल करना चाहता हूँ तो मैं क्लास इलेवन साइंस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लूँगा यहाँ से, ठीक है। ये सब करने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपको इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है, I have read and confirm the above eligibility condition, तो इस पर आपको चेक कर देना है और यहाँ से ऐड द कोर्स पे क्लिक कर देना है। ऐड द कोर्स पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। अब हमें अपने इस फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेशन डिटेल पे आपको क्लिक करना है। एप्लीकेशन डिटेल पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखेगा। तो यहाँ से तो यहाँ से स्कूल की चॉइस को सेलेक्ट करेंगे, चॉइस वन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ से इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और चॉइस टू को मैं यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद कैंडिडेट का नाम आपको पहले से ही फिल मिल जाएगा, ये फिल करने की ज़रूरत नहीं है। सोशल कैटेगरी को आप सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। डेट ऑफ बर्थ भी आपको ऑलरेडी फिल मिल जाएगी क्योंकि हम फिल कर चुके हैं। जेंडर भी आपको ऑलरेडी फिल मिल जाएगा, ये भी हम फिल कर चुके हैं। नेशनैलिटी सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। टेस्ट सेंटर चॉइस को सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से। तो टेस्ट सेंटर की चॉइस यहाँ पे दिल्ली शो कर रहा है, तो यहाँ पे मैं दिल्ली को ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। रिजर्वेशन कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, अगर किसी रिजर्वेशन कैटेगरी को आप बिलोंग करते हैं तो वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। ब्लड ग्रुप सेलेक्ट कर लेंगे, अगर ब्लड ग्रुप आपको पता है तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, अगर आपको नहीं पता है तो नॉट नोन वाले ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे गार्जियंस नेम, अगर आपके कोई रिलेटिव हैं, कोई गार्जियंस हैं तो आप यहाँ पे उनका नेम यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, अदरवाइज आप इस ऑप्शन को स्किप भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इस ऑप्शन को स्किप कर देता हूँ। जम्मू एंड कश्मीर कैटेगरीज, ये कैटेगरी यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप जम्मू या कश्मीर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो कश्मीरी माइग्रेंट कैटेगरी, इसको भी आप यस या नो कर सकते हैं। अगर आप कश्मीरी माइग्रेंट कैटेगरी को बिलोंग करते हैं तो आप यस कर देंगे, अदरवाइज इसको आप नो कर देंगे। School last attendant, last time आप किस स्कूल में पढ़े थे उस स्कूल का नाम यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा have you ever been arrested, ठीक है, इस टाइप का कुछ ऑप्शन है, यानी कुछ पुलिस केस वगैरह है, इसको आपको यहाँ से यस या नो सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे नो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा have you ever been debarred from any exam, आप किसी एग्जाम में डिवार्ड हुए हैं यानी कुछ चीटिंग करते हुए पकड़े गए हैं जिसकी वजह से आपको डिवार्ड किया गया हो, तो यहाँ पे उस ऑप्शन को यस या नो सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर नो सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा any vigilance case is pending against you, अगर आपके अगेंस्ट कोई केस पेंडिंग है तो आप उसको यस कर देंगे, अगर नहीं है तो नो सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर नो सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन ऑफ फादर, आपको अपने फादर की हाईएस्ट क्वालिफिकेशन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन ऑफ मदर, ऐसे ही आपको अपनी मदर की हाईएस्ट क्वालिफिकेशन को सेलेक्ट कर लेना है। फिर नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलता है परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पर आपको अपने परमानेंट एड्रेस की डिटेल्स को फिल कर देना है। House number, landmark, city, town, village जो भी है आप कंप्लीट डिटेल्स को यहाँ पे फिल कर देंगे one by one. Address fill करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है एक पेरेंट गार्डियन मोबाइल नंबर, आपको अपने पेरेंट्स का यहाँ पे एक मोबाइल नंबर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपको ऑप्शन मिलता है करस्पॉन्डेंस एड्रेस, अगर आपके पास कोई दूसरा एड्रेस है, करस्पॉन्डेंस एड्रेस है, तो वो यहाँ पर एंटर कर दीजिए। अगर आपको परमानेंट एड्रेस की डिटेल ही यहाँ पर फिल करनी है तो आपको यहाँ पर सिंपल सा इस चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है, सेम एज परमानेंट एड्रेस। इस चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपके परमानेंट एड्रेस की डिटेल यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल हो जाएंगी, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद आपको सिंपल सा सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। अब यहाँ पर आपको स्टूडेंट का फ़ोटो अपलोड करना है, स्टूडेंट का सिग्नेचर अपलोड करना है और जो आपके गार्डियन हैं या पेरेंट हैं उनका आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, ठीक है। और एक बात का ध्यान रखें, जो भी आप फ़ोटो अपलोड करेंगे उसका साइज़ हंड्रेड के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और जेपीजी या जेपीजी की फॉर्म में ही वो होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे फ़ोटोग्राफ अपलोड कर देता हूँ। चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे फ़ोटो अपलोड करने के लिए। उसके बाद आपको अपलोड फ़ोटो पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़ोटो अपलोड हो चुका है। उसके बाद सिग्नेचर को अपलोड करेंगे, चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर सिग्नेचर को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड सिग्नेचर पे क्लिक कर देंगे। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे अपलोड गार्जियन सिग्नेचर का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप अपने पेरेंट्स या गार्जियन का आप यहाँ पे सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे चूज़ फाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अपलोड गार्जियन सिग्नेचर पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटोग्राफ और सिग्नेचर्स सक्सेसफुली अपलोड हो चुके हैं। तो यहाँ पे अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एकेडमिक डिटेल्स फिल करने का ऑप्शन आपको मिलेगा। तो यहाँ पर दो डिटेल्स फिल करने के लिए ऑप्शन दिखा रहा है यहाँ पर, class eighth for class ninth. तो क्योंकि हम क्लास इलेवेंथ के लिए फॉर्म फिल कर रहे हैं तो हम यहाँ पे क्लास एट्थ की डिटेल को एंटर नहीं करेंगे, ये कंपलसरी भी नहीं है। तो हम इस ऊपर वाले ऑप्शन को स्किप कर देंगे और हम यहाँ पे क्लास टेंथ की डिटेल को फिल करेंगे। तो यहाँ पे आपने किस ईयर में क्लास टेंथ पास करी थी या पास करेंगे तो उस ईयर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। किस बोर्ड या किस इंस्टीट्यूशन से आप क्लास टेंथ कर रहे हैं या कर चुके हैं उस बोर्ड का या इंस्टीट्यूशन का नाम यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद आपके इंग्लिश में परसेंटेज कितने थे वो लिख देंगे यहाँ पर, और मैथ में कितने परसेंटेज आपको मार्क्स मिले थे क्लास टेंथ में वो लिख देंगे, और साइंस में कितने मिले थे वो लिख देंगे, ठीक है। जो मार्क्स आपको मिले हैं उनका परसेंटेज निकाल कर आपको यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आप मार्क्स भी यहाँ पर एंटर नहीं कर पाएंगे। तो अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है क्लास टेंथ का भी तो आपको सिंपल सा यहाँ पर रिजल्ट अवेटेड वाले चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है। उसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है आपको। और यहाँ पर आपको आपके डिस्प्ले पर एक मैसेज शो होगा, please reconfirm that you are filled all academic details properly. तो ये यहाँ पर आपको ये कंफर्म करने के लिए बोल रहा है कि आपने जो एकेडमिक डिटेल्स फिल करी हैं वो सही फिल करी हैं, तो इसको ओके कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो अब आपको सेव एंड प्रोसीड पे फिर से क्लिक करना है यहाँ पर। उसके बाद आपने जो फॉर्म फिल किया है वो यहाँ पर कंप्लीट होके आ जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपका फॉर्म दिखेगा। आप अपने फॉर्म को चेक कर लीजिए, ठीक है। पेमेंट करने से पहले आप अपने फॉर्म को चेक कर लीजिए, केयरफुली चेक कर लीजिए, उसके बाद ही आप इस फॉर्म का पेमेंट करिएगा, ठीक है। यहाँ से स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिखेगा, यहाँ पे I confirm the above, इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा, फिर से स्क्रॉल करेंगे। अब आपको यहाँ पे पेमेंट करने के लिए ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू पेमेंट। अगर आपने सारी डिटेल्स केयरफुली चेक कर ली हैं तो आप इसका पेमेंट कर सकते हैं। तो पेमेंट करने के लिए प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ से आप पेमेंट का टाइप सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे पेमेंट का टाइप आपको ऑनलाइन सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ से credit card, debit card, SBI या नेट बैंकिंग, जिस भी मेथड से आप पेमेंट करना चाहते हैं उस ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल मैं डेबिट कार्ड से पेमेंट करना चाहता हूँ तो मैं डेबिट कार्ड को यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ से आपको पे नाउ पे क्लिक कर देना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे पे यूजिंग कार्ड है, इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको कार्ड नंबर एंटर कर देना है, कार्ड की एक्सपायरी एंटर करनी है, कार्ड होल्डर का नेम एंटर करना है और सीवीवी नंबर एंटर करना है। ये सब एंटर करने के बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करके पेमेंट कर देना है। आपका फॉर्म सक्सेसफुल हो जाएगा।